Students, welcome to my YouTube channel Omeducation. In this video, we are going to learn L.C.M and H.C.F. First number 12 and 16. 12 और 16 का L.C.M और H.C.F निकालना है तो सबसे पहले इसका prime factors निकालेंगे। 12 का prime factors होगा टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। इसी तरीके से 16 का हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन। H.C.F निकालते हैं सबसे पहले, तो H.C.F is equal to हो जाएगा। H.C.F निकालने के लिए जो नंबर दोनों में मैच करेगा उसको लिखेंगे। तो यहाँ पर ये टू मैच कर रहा है, ये भी टू मैच कर रहा है, लेकिन ये दोनों टू और ये थ्री मैच नहीं कर रहा है। तो जो मैच कर रहा है उसको लिख लेंगे टू मल्टीप्लाई बाई टू, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू टू जा फोर। ट्वेल्व और सिक्सटीन का H.C.F four हो जाएगा। इसका L.C.M निकालते हैं तो L.C.M is equal to हो जाएगा, पहले ये जो दो टू मैच कर रहा है इसको लिख लेंगे। इसके बाद ये दोनों टू मैच नहीं कर रहा है, जो मैच नहीं करता है उसको भी लिखते हैं L.C.M में। ये थ्री बच रहा है, इसको भी लिख लेंगे। अभी इन सभी का मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट। ट्वेल्व और सिक्सटीन का H.C.F four और L.C.M forty eight होगा। Second number question fifteen and eighteen. तो फिफ्टीन का prime factors हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई बाई फाइव, एटीन का हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा eighteen. H.C.F is equal to यहाँ पर थ्री मैच कर रहा है दोनों में, तो H.C.F इसका थ्री हो जाएगा। बाकी कोई भी नंबर मैच नहीं कर रहा है तो H.C.F only three होगा। L.C.M is equal to L.C.M two, सबसे पहले टू लिख लेंगे, इसके बाद थ्री, इसमें वन टाइम है, इसमें टू टाइम है, तो एक जो मैच कर रहा है पहले उसको लिख लेंगे और एक जो नहीं मैच कर रहा है उसको भी लिख लेंगे। इसके बाद फाइव, इसको भी लिख लेंगे, इन सब का मल्टीप्लाई कर देंगे। टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी। तो फिफ्टीन और एटी, एटीन का H.C.F three और L.C.M ninety होगा। Next question eighteen and twenty four. तो एटीन का prime factors निकालेंगे, टू टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। ट्वेंटी फोर का हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा twenty four. H.C.F is equal to, अभी यहाँ पर ये टू मैच कर रहा है दोनों में और ये थ्री मैच कर रहा है, तो H.C.F is equal to हो जाएगा टू मल्टीप्लाई बाई थ्री, मल्टीप्लाई इसका कर देंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, इसका H.C.F six हो जाएगा। L.C.M निकालते हैं, L.C.M is equal to ये टू मैच कर रहा है इसको लिख लेंगे, बाकी ये दोनों टू मैच नहीं कर रहे हैं तो इसको भी लिखेंगे।
ये थ्री मैच कर रहा है, इसको लिख लेंगे। ये थ्री मैच नहीं कर रहा है, इसको भी लिख लेंगे। अभी क्या करेंगे, इन सब का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री ज़ा सेवेंटी टू। एटीन और ट्वेंटी फोर का एच सी एफ सिक्स और L C M seventy two हो जाएगा। Next question sixteen and twenty four. तो सिक्सटीन is equal to हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा sixteen. Twenty four is equal to two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा twenty four. L C M is equal to हो जाएगा, अभी इसमें जो मैच कर रहा है उसको लिख लेंगे। ये टू मैच कर रहा है, ये टू मैच कर रहा है, ये टू मैच कर रहा है, लेकिन ये टू और थ्री मैच नहीं कर रहा है। तो थ्री टाइम टू मैच कर रहा है, इसको लिख लेंगे two multiply by two multiply by two. इन सब का मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर का एच सी एफ एट हो जाएगा। L C M निकालते हैं, L C M is equal to हो जाएगा, पहले ये जो टू मैच कर रहा है इसको लिख लेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। अभी इसके बाद ये टू मैच नहीं कर रहा है तो जो नहीं भी मैच करता है उसको भी लिखते हैं मल्टीप्लाई बाय टू। ये थ्री भी नहीं मैच कर रहा है तो इसको भी लिख लेंगे मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो ये सबका मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट। सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर का एच सी एफ एट और L C M forty eight हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन एंड थर्टी टू। तो एटीन का prime factors हो जाएगा टू, टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। थर्टी टू का हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा thirty two. H C F is equal to, ये टू मैच कर रहा है इसमें, बाकी कोई भी नंबर मैच नहीं कर रहा है तो इसका H C F only two होगा। L C M, L C M is equal to हो जाएगा, ये टू मैच कर रहा है इसको लिख लेंगे, बाकी ये वन टू थ्री फोर, ये फोर टू मैच नहीं कर रहे हैं इनको भी लिख लेंगे। इसके बाद ये दोनों थ्री ये मैच नहीं कर रहा है इसको भी लिख लेंगे, थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री। अब ये सबका मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, फोर्टी एट टू ज़ा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स थ्री ज़ा नाइन्टी सिक्स में थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, नाइन्टी सिक्स में थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड एट्टी एट। तो एटीन और थर्टी टू का एच सी एफ टू और L C M two hundred eighty eight हो जाएगा।
Next question twenty four and thirty six है, तो ट्वेंटी फोर का prime factors हो जाएगा टू, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा twenty four. Thirty six is equal to हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। अगर आपको prime factors नहीं निकालने आता है तो इसको निकाल सकते हैं। जैसे थर्टी सिक्स का टू वन ज़ा टू, वन बच रहा है, वन सिक्स के पास जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा three, two multiply by two multiply by three multiply by three. अभी इसका L.C.M और H.C.F निकालते हैं तो सबसे पहले H.C.F निकालते हैं। H C F is equal to हो जाएगा, यहाँ पर ये टू मैच कर रहा है, ये टू मैच कर रहा है और ये थ्री मैच कर रहा है, तो H C F is equal to हो जाएगा two multiply by two multiply by three. इन सब का मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। L.C.M निकालते हैं। L.C.M is equal to पहले जो टू मैच कर रहा है इसको लिख लेंगे, टू मल्टीप्लाई बाई टू, ये टू दोनों में नहीं है इसको भी लिख लेंगे। इसके बाद ये थ्री मैच कर रहा है इसको लिख लेंगे और ये थ्री दोनों में नहीं है, ये मैच नहीं कर रहा है इसको भी लिख लेंगे। इन सब का मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री ज़ा सेवेंटी टू। ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स का H C F twelve और L.C.M सेवेंटी टू होगा। आज के वीडियो में बस इतना ही। Please like and share the video and don't forget to subscribe the channel. Thank you.